दोस्तों, आइए देख लेते हैं इंदौर मंडी से प्याज की रिपोर्ट क्या रही है और कितनी आवकें हैं, कितना बाज़ार है, क्या तेज़ी है, क्या मंदी है, आइए देखते हैं इस वीडियो में। और सबसे पहले रिक्वेस्ट है दोस्तों, आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, पास है बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि वीडियो के नए नए नोटिफिकेशन आपको समय से और जल्दी मिल जाए। आ, सबसे पहले अगर हम आवकों की बात करें तो जैसा कि मैंने बताया था दोस्तों कि आवकें अगर कंट्रोल नहीं होती हैं तो कहीं ना कहीं भाव में जो है ज़रूर डिफरेंट हमें देखने को मिलेगा। और दोस्तों आ, सभी मंडियों से रिपोर्ट आ, आ गई है आवकों को लेकर, तो काफ़ी आवकें रही है आज प्याज की, तो मार्केट कहीं ना कहीं सामान हमें देखने को मिल रहा है। वहीं अगर बात करें इंदौर मंडी की, जो कि सबसे बड़ी मंडी है मध्य प्रदेश की प्याज के मामले में, वहाँ के मार्केट की अगर हम बात करें तो मार्केट समान रहा है, ऐसी कोई तेज़ी मंदी आज देखने को नहीं मिली है। ऊपर में दोस्तों अभी तक 2100 के आसपास कुछ एक लोट बिके हैं, बहुत ही जो रेयर कंडीशन में थे वो लौट गए हैं 2100 के आसपास। बाकी सुपर प्याज 18 से लगा करके 20 रुपये तक बिक रहे हैं। मार्केट थोड़ा सा सुपर मालों में कमज़ोर आज देखने को मिला है। बाकी गोल्टा गोल्टी उसी रेंज में बिके हैं जिस रेंज में शनिवार को बिके थे, वही मार्केट है। मार्केट में कोई ज़्यादा चेंजेस आज नहीं रहा है। वहीं अगर हम बात करें आवकों की तो आवके लगभग नब्बे हज़ार कट्टों के आसपास हैं, तो आवके थोड़ी सी कम हमें देखने को मिल रही है शनिवार की बजाय। बाकी मार्केट सुपर मालों में थोड़ा सा कमज़ोर है और मीडियम हल्के और गोल्टा गोल्टी में वही मार्केट है, सेम गोल्टा बिक रहा है बारह रुपये से लगा करके अट्ठारह रुपये तक। गोल्टी आज पंद्रह सोलह पर अटकी हुई है। वहीं सुपर माल बहुत कम हमें मंडियों में देखने को मिल रहे हैं। आ, हम मान सकते हैं कि 10 से 12 प्र, जो है प्रतिशत माल जो सुपर रेयर कंडीशन का हमें मंडियों में देखने को मिल रहा है, वो जो 2100 के आसपास बिक रहे हैं। किसान भाइयों, ये थी इंदौर मंडी से प्याज की रिपोर्ट। उम्मीद करूँगा कि वीडियो पसंद आया होगा। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, वरना डिसलाइक आप कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में एक नई लेटेस्ट जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।